Rishi kapoor पिछले कई महीनों से न्यूयॉर्क में अपनी बीमारी का इलाज करा रहे हैं। बताया जा रहा है कि वो जल्द मुंबई लौट सकते हैं। वहीं हाल ही में ऋषि कपूर ने जम्मू-कश्मीर से Article 370 हटाए जाने को लेकर अपनी राय रखी है। हाल ही में एक बातचीत के दौरान ऋषि कपूर ने कहा कि Kashmir में जो भी हो रहा है वो अच्छा होगा। मुझे प्यार चाहिए, भाईचारा चाहिए और शांति चाहिए। चीज़ों को सौहार्दपूर्वक हल किया जाना चाहिए। वहीं ऋषि कपूर की पत्नी Neetu Kapoor ने कहा, मैं राजनीति की ज़्यादा अच्छी समझ नहीं रखती, लेकिन मुझे अपने देश और हमारे प्रधानमंत्री पर बहुत गर्व है। वो जिस तरह से देश चला रहे हैं, इसके लिए मैं उनकी प्रशंसा करती हूँ। बता दें कि जब से Modi सरकार ने Kashmir से Article 370 हटाया है, तभी से इस पर कई रिएक्शंस आ रहे हैं, जहां कुछ लोग इसका विरोध कर रहे हैं। वहीं बॉलीवुड के ज़्यादातर स्टार्स ने Modi सरकार के इस बड़े फैसले का सपोर्ट किया। अक्षय कुमार, परेश रावल, अनुपम खेर, कंगना रनौत और अशोक पंडित समेत कई स्टार्स ने Article 370 के हटने पर अपनी खुशी जाहिर की थी। वहीं बॉलीवुड के तीनों खान, सलमान, आमिर और शाहरुख खान ने अभी Kashmir मामले पर चुप्पी साधी हुई है। वहीं Modi के इस फैसले से Pakistan को तो इस कदर मिर्ची लगी हुई है कि वो लगातार अपनी बौखलाहट दिखा रहा है। बात करें ऋषि कपूर की तो वो हमेशा ही सोशल मुद्दों पर अपनी राय सामने रखते ही हैं, लेकिन उन्होंने Kashmir मुद्दे पर अब तक कुछ नहीं बोला था। लेकिन उन्होंने भी अपनी प्रतिक्रिया देकर Modi के फैसले का समर्थन किया। हाल ही में ऋषि कपूर और Neetu Kapoor की मुलाकात अनुपम खेर से हुई थी। तीनों सेलिब्रिटी शेफ विकास खन्ना के यहाँ डिनर करने गए थे। अनुपम खेर ही नहीं, शाहरुख खान, आमिर खान, प्रियंका चोपड़ा, आलिया भट्ट और दीपिका पादुकोण सहित बॉलीवुड की कई हस्तियों ने ऋषि कपूर से इस दौरान मुलाकात की है। वैसे Kashmir के मामले पर ऋषि के स्टेटमेंट को लेकर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलीवुड से जुड़ी खबरों को जानने के लिए आप हमारे साथ बने रहिए।